Hi friends, Devarshi Mishra Training Channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा आज का वीडियो स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए है जो क्रिएटिव हैं, आर्ट और Fashion में इंटरेस्टेड हैं और अपना 12th कंप्लीट करने के बाद Fashion designing से ही रिलेटेड स्टडी करना चाहते हैं और Fashion इंडस्ट्री में ही अपना Career बनाना चाहते हैं। मैं उन सारे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको एक क्लियर डायरेक्शन मिल जाएगा कि आप 12th के बाद Fashion इंडस्ट्री में अपना Career कैसे बना सकते हैं। तो आइए चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो ये समझिए कि अगर आप India के टॉप मोस्ट कॉलेजेस में admission लेना चाहते हैं, मतलब टॉप मोस्ट Fashion कॉलेजेस में admission लेना चाहते हैं, तो उसके लिए कुछ एंट्रेंस एग्जामिनेशंस होते हैं। आप इन एंट्रेंस एग्जामिनेशन में अच्छा परसेंटेज या परसेंटाइल स्कोर करके India के टॉप मोस्ट कॉलेजेस में admission ले सकते हैं और ये सारे टेस्ट 12th के बाद आप दे सकते हैं। तो उसमें से पहला टेस्ट है जो निफ्ट कराता है। निफ्ट, इसका फुल फॉर्म है National Institute of Fashion Technology. Second one is NID, जिसका फुल फॉर्म है National Institute of Design. Third one is UCEED, इस टेस्ट का नाम है Undergraduate Common Entrance Exam for Design. Next one is PAF, Pearl Academy of Fashion. इसके बाद है FDD, Footwear Design Development Institute. Next one is SEED, Symbiosis Entrance Exam for Design. Next one is IIAD, Indian Institute of Art and Design. Last but not the least, All India Entrance Exam for Design. ये वो टॉप, अ, टेस्ट हैं, entrance test हैं, जिनको क्लियर करके आप India के टॉप मोस्ट कॉलेजेस में admission ले सकते हैं, जहां बात होती है Fashion designing की। लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनमें आप admission ले सकते हैं। अब बात करते हैं Fashion से related diploma, advance diploma and certification courses की। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, आप उसमें से Fashion designing, Jewellery designing, Creative fashion Styling, Interior and Fashion, Illustration and Fashion, Drapping and Pattern Making, Garment construction, Fashion Styling and Tailoring, Fashion Merchandising जैसे कोर्सेज से related diploma, advance diploma and certification courses कर सकते हैं, जो कि शॉर्ट ड्यूरेशन के होते हैं। बात करें Graduation और Degree Courses की, तो Fashion इंडस्ट्री से related Interior designing, Fashion designing, Textile designing, Fashion Communication, Communication Design, Knitwear Design, Fashion and apparel design, Jewellery design जैसे इंपॉर्टेंट टॉपिक से रिलेटेड आप बीएससी भी कर सकते हैं, बीए जैसे कोर्सेज भी कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें Fashion इंडस्ट्री में जॉब और Career अपॉर्चुनिटी की, तो मैं आपको बताना चाहता हूं ये डिप्लोमा और Graduation कोर्सेज करने के बाद आप Fashion designer, Fashion visual merchandiser, Fashion writer, Fashion journalist, Fashion stylist, Fashion PR manager, garment, uh, technologist, textile designer, Fashion illustrator, personal stylist, Fashion buyer, Fashion blogger, Fashion vlogger जैसे अलग अलग प्रोफाइल्स पर काम कर सकते हैं, अपना खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो मैं आपको अंत में यही बोलना चाहता हूं कि ट्वेल्थ के बाद एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है Fashion की दुनिया में आप अपना कोर्स करना और फिर उसमें Career बनाना। दोस्तों, किसी पर्टिकुलर कॉलेज का नाम देना या यूनिवर्सिटी का नाम देना एक तरीके का प्रमोशनल वीडियो हो जाता है, इसीलिए मैंने ऐसा नहीं किया। मैं चाहता हूं आप खुद एक्सप्लोर करें और सच को समझें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा और अगर मेरा एफर्ट अच्छा लगा तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।